गाइस पिछले दो साल में बहुत सारे फाइनेंस इन्फ्लुएंसर्स इतना ज्ञान देते हैं, ये इन्वेस्टमेंट करो, वो इन्वेस्टमेंट करो, ये अच्छा है, वो अच्छा है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ, ज़िंदगी में पाँच हज़ार रुपए अगर आपके पास है तो उसमें आप कौन सी बेस्ट इन्वेस्टमेंट कर सकते हो जो आपके साथ लाइफ लॉन्ग टिकने वाली है। Today we are talking about the Mike Tyson, Sylvester Stallone, Muhammad Ali, Brock Lesnar of watches, which is the Casio G Shock. और इन पर्टिकुलर हम बात करने वाले हैं इनके classic D W fifty six hundred की। घड़ी के रिव्यू में आगे बढ़े उसके पहले मैं आपको एक बहुत क्विक हिस्ट्री लेसन देता हूं। गए जी शॉक कैसियो ने इन्वेंट की थी 1981 में। उनका एक इंजीनियर था by the name of Kiku L B E. इसको एक पॉकेट वॉच मिली थी अपने घर से, किसी में पॉकेट वॉच गिर के टूट गई। इसने बोला भाई घड़ियां टूटनी नहीं चाहिए, ऐसी घड़ी बनाओ जो कभी ना टूटे। तो भाई ने अपना जापानी दिमाग लगाया और उसने ऐसी घड़ी बनाई which had the power of triple ten, which is 10 metre की ऊंचाई से गिरेगी तो घड़ी नहीं टूटेगी, 10 साल की बैटरी होगी और 10 बार का विच इज 100 मीटर की वाटर रेजिस्टेंस होगी। फिर उसने इन्वेंट की the OG G Shock, the D W five thousand. आप देख सकते हैं इस तरीके का इसका सिलुएट है, यानी 5600 जो हमारे पास है वो इसी का डिसेंडेंट है। तो ये घड़ी जब लॉन्च हुई थी तो इसको प्रमोट करने के लिए इनने एक वर्ल्ड फेमस एड निकाली थी, ये थी वो ad.
The Casio G-Shock has a super powerful shock absorber. That's why it withstands so much shock.
के बाद से आज तक Casio has never looked back, 40 साल हो गए। बट घड़ी को अनबॉक्स करें उसके पहले कस्टमरी क्विक रिस्ट वॉच चेक। आज मैं पहना हूं मेरी Casio G Shock D W fifty seven hundred. ये 5600 का ही भाई है। This is part of the nineties throwback collection. ये ऐसी घड़ी है जो बस जापान में ही लॉन्च हुई थी। आई मैंने इस पे वीडियो भी बनाई है किस तरीके से पापड़ बेलने पड़े मुझे घड़ी इंडिया में बुलवाने के लिए। बहुत पैसे खर्चा हो गए, but when I got the watch I was over the moon. आप पूछते हो तो मैं बता देता हूँ। तो गाइस आप देख सकते हैं इस तरीके के नॉर्मल जी शॉक के बॉक्स में आता है। M R P five four nine five मैंने पिछले साल मार्च में खरीदी थी एंड इसमें मुझे 10% का डिस्काउंट मिला था, प्लस 10% का कार्ड ऑफर भी मिला था, तो मुझे बहुत अच्छी रेट में मिल गई थी, 4000 के आसपास मिल गई थी। अभी शायद रेट बढ़ गया बट ऑफर चलते रहते हैं। तो चलिए बॉक्स निकालें, सिंपल सा कार्डबोर्ड बॉक्स है। लला। So guys this is it, the legendary Casio G Shock 5600। And आप देख सकते हैं the design is reminiscent of the original G Shock 5000। तो जो चीज अच्छी है उसको चलने दो, क्यों फालतू में उंगली करनी है। एंड गाइस जैसा मैंने आपको बताया ये है 5600 का Tough Solar वेरिएंट। इसका एक नॉर्मल बैटरी वेरिएंट भी आता है जो इससे 1500 रुपए सस्ता होता है। फर्क दोनों में बस एक है, इसमें आप देख सकते हो Tough Solar वेरिएंट में आप इसको एक एंगल में देखोगे तो आपको दिख रहा है इसमें एक तरीके की परत है, एक व्हाइट कोटिंग है। This is the solar panel. तो ये सोलर लाइट से चार्ज होती है इसकी बैटरी। एंड जी शॉक क्लेम करता है कि अगर आप इसको 4-5 महीने में एक बार 10-15 मिनट के लिए धूप दिखा दोगे तो ये 25 साल तक जिंदगी में कभी आपसे बैटरी की मांग नहीं करेगी, नो मैटर आप इसको कितना यूज करो, कुछ भी करो। तो इसमें लो मीडियम हाई का इसमें इंडिकेटर दिया है, तो अगर आप इसको धूप में 15 मिनट भी ले जाओगे ये हाई पे चला जाता है और 5-6 महीने तक हाई पे रहता है। फिर ये 3-4 महीने तक मीडियम पे आता है, फिर 2 महीने लो पे रहता है, उसके बाद ये पावर सेविंग मोड पे चला जाता है। And guys this is a breath of fresh air. जब कोई मुझे बोलता है कि मुझे 25 साल तक बैटरी चेंज कराने की कोई टेंशन नहीं है, हो सकता है घड़ी हमसे भी ज्यादा चले, हम खत्म हो जाए घड़ी खत्म ना हो।
So I think this is a legendary watch and a legendary feature which Casio has introduced. So इसलिए I would suggest बहुत कम चीजें इस तरीके की मेंटेनेंस फ्री हम लाइफ में खरीद पाते हैं पांच हजार रुपए के आसपास। तो if you are getting a chance to buy the battery variant और द सोलर वेरिएंट, मैं आपको सजेस्ट करूंगा थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा जोड़ के सोलर वेरिएंट ही खरीदनी है। एंड गाइज अगेन ये जी शॉक है, जी शॉक को ठोको नहीं तो क्या मजा आता है, तो चलो ठोको ठोको, मन लगा के ठोको, कुछ नहीं होता गाइस इसको, मतलब घड़ी है कि मजाक है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है क्या बना दिया इन लोगों ने। So guys this is what a G-Shock is all about, a tough watch which is there with you at all steps of your life. अब चलिए गाइस फटाफट इसके स्पेसिफिकेशंस की बात कर लेते हैं। A case width of only 42.8 mm, lug to lug of only 49 mm, lug width of रफली 22 mm and a case thickness of only 11.8 mm। Guys जबरदस्त कॉम्पैक्ट घड़ी है with all the features of a G-Shock, this is remarkable. So guys this is how it looks against the GA 2100 Casio, this is how it looks against the HMT Sathi. आप देख सकते हैं साइज साथी को टक्कर दे रहा है with all the features which it has. It's so compact, so wearable, it is amazing. This is how it looks against the Benyar Rolex Oyster Perpetual Coral Red Homage watch and this is how it looks against the Orient Mako 2 watch. अब गाइस ये ठहरी जी शॉक, तो इसमें सारे जी शॉक गुडीज हैं। 30 सिटीज का वर्ल्ड टाइम इसमें फेड है टाइम डिफरेंस के साथ, 2 alarms, stop watch, timer and the normal time. And guys G Shocks are famous for the amazing backlights, उसका डेमो आपको देता हूं, ये देखिए। एंड आप और अंधेरे में पिच ब्लैक में आप देखोगे तो आंखें चौंधी आ जाती, इतनी ब्राइट है इसकी luminosity. And guys this is how it looks on the wrist. क्या शानदार डिजाइन है, क्या क्लासिक डिजाइन है। मतलब आप सोचो आज के टाइम में जब हर चीज का डिजाइन छह छह महीने में अपग्रेड होता है, ये एक डिजाइन है जो 40 साल पुराना है, आज भी उतना ही क्लासिक, उतना लेजेंडरी लगता है। एंड गाइस क्विकली आपको ट्रिविया दूंगा, जो आप इसका पैटर्न देख रहे हैं ना स्ट्रैप्स का, जिसमें होल्स हैं, ये लाइंस हैं, all these together contribute to making it a G-Shock. मतलब जब आप इसको गिराते हो कुछ करते हो तो जो इसकी फोर्स होती है ना गिरने की, वो ये सब चीजों से भी डिस्पर्स होती है। तो ये सब साइंटिफिकली बनाई गई है डिजाइन, ये कुछ शौक या डिजाइन के लिए नहीं है। गाइस ट्रस्ट मी, हर किसी के पास अपने कलेक्शन में ना ये 5600 सोलर होनी चाहिए। आप एक बार ले लोगे ना, जिंदगी में आगे जाके 20 साल 30 साल बाद याद करो कि मैंने 30 साल पहले घड़ी ली थी जो मेरी आज भी चल रही है विदाउट अ बैटरी चेंज, जिसको मैं ठोकूंगा, पीटूंगा, पानी में गिराऊंगा, कुछ नहीं होएगा। मतलब this is, this is something else totally. So guys thanks for watching. Video अच्छी लगी तो लाइक करना, नहीं अच्छी लगी तो दो बार डिसलाइक करना, चैनल सब्सक्राइब कर दो अगर अब तक नहीं किया है। बहुत वीडियोस आ चुकी हैं, बहुत आने वाली है। एंड गाइज आपको अगर अच्छा वॉच कलेक्शन स्टार्ट करना है तो आपको जी शॉक में 5000 लगाने की जरूरत नहीं है। आप एक Casio F ninety one W खरीद सकते हो, Casio A one sixty eight W खरीद सकते हो, बट अच्छी वॉचेस में इन्वेस्ट कीजिए, क्लासिक वॉचेस में इन्वेस्ट कीजिए, स्मार्ट वॉच है कचरों से दूर रहिए। Thanks for watching, take care, stay safe.